So hey guys, welcome to my YouTube channel. Guys आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि बोर्ड परीक्षा 2023 में आपको पेपर में कुछ भी ना आए या कोई भी प्रश्न का उत्तर ना आए तो आपको ये वाला ट्रिक लगा देना है। 101% गारंटी है कि टीचर कभी जिंदगी में आपको फेल नहीं करेगा, ठीक है। कभी जिंदगी में आप फेल नहीं हो सकते हैं, ये मेरी 100% गारंटी है, ठीक है। और साथ ही साथ अगर ये ट्रिक लगाओगे, एग्जामिनर अगर देख भी लेगा इस ट्रिक को तो काफी खुश होकर आपको पूरा नंबर भी देगा, ठीक है। अगर आपने अभी तक तो कुछ भी नहीं पढ़ा, आप जो पढ़े वो 0% पढ़े हो, ठीक है, आपने 0% पढ़ा या आपको बोर्ड परीक्षा में कोई भी प्रश्न नहीं आता है तो आपको उसका उत्तर कैसे लिखना है 101% बिना पढ़े, ठीक है, बिना याद किए अगर वो ट्रिक अप्लाई करते हो तो पूरा का पूरा आपको नंबर मिलेगा। यही नहीं, आज के इस वीडियो में मैंने आपको पूरा का पूरा पेपर भी लिया है और यहाँ पे साथ ही साथ बोर्ड की कॉपी भी लिया है, ठीक है, सभी पेपर लिया है। यहाँ पे जितने भी आपके सब्जेक्ट के पेपर होते हैं सभी 2023 के हमने पेपर यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने ले रखा है, ठीक है। ये साइंस की पेपर है और ये देख सकते हो सामाजिक विज्ञान की पेपर है, ये गणित की पेपर है। यानी कि आप चाहे टेंथ में हो या ट्वेल्थ में हो, ठीक है, चाहे आप टेंथ में हो या ट्वेल्थ में हो, दोनों के लिए ये ट्रिक बहुत ज्यादा अच्छा ट्रिक है। इससे आप कभी जिंदगी में फेल नहीं हो सकते। इन दोनों को ये ट्रिक लगा देना, ठीक है। बोर्ड परीक्षा 2023 में चाहे जितना भी टॉपर हो, ऐसा होता है कि कोई प्रश्न बोर्ड एग्जाम में आपको नहीं आता या उसका उत्तर नहीं पता होता है, तो आपको उसको कैसे लिखना वो ट्रिक मैं आपको शेयर करने वाला हूँ। 101% आपको पूरी की पूरी नंबर भी मिलेगी, ठीक है। तो सबसे पहले हम हिंदी का देखेंगे। देखो हिंदी में हमने क्या क्या लिया है, ठीक है। यहाँ पे कॉपी ले रखा और यहाँ पे हिंदी की पेपर है, ठीक है। 20 बहुविकल्पी प्रश्न समाप्त होने के बाद आपको आ जाता है इसमें लिखने के लिए ये इस तरह के गद्यांश, ठीक है। अब देखो गद्यांश पद्यांश दोनों की ट्रिक बताऊंगा कि आपको कैसे सॉल्व करना है। सबसे पहले तो आपकी कॉपी भी इस तरह से एक स्केल की ज्यादा की दूरी लेकर पाई खींचना है और प्रश्नोत्तर संख्या डाल देना है, ठीक है। हम पहला कर रहे हैं तो पहला डाल देना है यहाँ पे, ठीक है। पहले का कौन सा करना है हमें, क करना है तो क को डाल देना है यहाँ पे, पहले का क, ठीक है। इस तरह से हमने डाल दिया सब कुछ। डालने के बाद हमें किसको किसको सॉल्व करना है ये देता है पद्यांश, ठीक है। इसके नीचे तीन क्वेश्चन होते हैं। तो सबसे पहले आपको यह एक नैतिक डैश डैश एकदम लास्ट हो गया तक आपको ये लिख देना है गद्य, ठीक है। यह एक नैतिक डैश डैश हो गया। इतना लिखने के बाद आपको लिखना होता है संदर्भ, ठीक है। आपको इस पेपर का संदर्भ नहीं पता है कि यह किस चैप्टर से लिया गया तो उसको कैसे लिखना है, ठीक है। तो वो संदर्भ जो लिखा जाता है वो सबसे पहले एक चीजें लिखी जाती है, क्या लिखी जाती है, ये सभी गद्य में आपको ट्रिक ये काम देगा, ठीक है। आपको यहाँ पे लिखना प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक यहाँ पे इतना आपने लिख लिया नहीं, ठीक है। प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक। इसके बाद आपको क्या लिखना है, लिखना होता है हिंदी, ठीक है। ये हिंदी से लिया ही गया, आप जानते हो कि जिस ये किस किस पेपर का परीक्षा है, हिंदी का। तो आपको क्या करना है, ब्लैक पेन से लिखना है हिंदी, और इसे जब भी लिखना आपको ब्लैक पेन से ही लिखकर इन्वर्टेड कॉमा बंद करना, ठीक है। इतना तो आपको सभी में करना है, ठीक है, हिंदी। अब इसके बाद लिखना क्या है, देखो गद्य खंड में संकलित, ठीक है, क्या लिखना है, गद्य खंड में संकलित। अब देखो ये आपको नहीं पता कि किस चैप्टर से लिया गया, ठीक है। अगर थोड़ा बहुत ट्रिक्स आपको पता है तो आप लिख सकते हो, अगर आपको बिल्कुल भी नहीं पता है कि ये किस चैप्टर से लिया गया है तो आपको क्या करना है, देखो इस चीज को छोड़ देना है, ठीक है। अगर नहीं पता तो आप गलत भी लिख सकते हो कि आपका, देखो अगर गलत भी लिखोगे ना तो ये कितने नंबर का आता है, दो नंबर का आपको लिखना होता है संदर्भ। तो एक नंबर आपको हंड्रेड वन परसेंट इतना मिलेगा। प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी गद्य खंड में संकलित, ठीक है। तो जैसे अगर ये भारतीय संस्कृति पाठ से लिया गया है तो देखो मैं आपको एक ट्रिक और बताता हूँ। जैसे यहाँ पे कुछ आपको पता चला कि ये भारतीय संस्कृति पाठ से लिया गया है, ठीक है। इतना अगर ये पता है आपको तो लिखना, अगर नहीं पता तो आपको इसे नीला ही पेन से लिखना है, तब हाईलाइट नहीं करना है, ठीक है। भारतीय संस्कृति पाठ से लिया गया। अगर ये चीजें नहीं जानते हो ना तो आपको गद्य खंड में संकलित क्या लिख देना है, इसे नीला पेन से लिखा, इसके बाद लिखना है पाठ से लिया गया है, ठीक है, ये पाठ से लिया गया है। अब इसके बाद इसके लेखक लिखने के लिए आता है तो आपको इस तरह से लिखना है, ये चीजें तो सभी में सेम रहेंगी, ठीक है। इसके लेखक, अब देखो इसके लेखक कौन है, इसके लेखक डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद है, ठीक है। तो आपको नहीं आता तो इसके लेखक हैं, कुछ भी अगर पता हो तो आप लिख दो कि देखो अगर गलत लिखोगे तब भी आपको एक नंबर मिलेगा, ठीक है। इतना कि लेखक अगर हमको पता है तो हम यहाँ पे लिख देते हैं, जैसे आपको अगर पता है तो आपको इस तरह से लिखना है, ठीक है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद है।
तो इस तरह से हमने लिख दिया। अगर आपको नहीं पता है, ठीक है, यहां तक तो यहां तक तो आपको लिखना है गद्य खंड में संकलित, ठीक है। अगर ये नहीं पता तो आपको ब्लू पेन से लिखना है, पाठ से लिया गया है। इसके लेखक डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक, इसके लेखक इसके लेखक तक भी लिखोगे ना तो एक नंबर आपको हंड्रेड वन परसेंट मिलेगा अगर आप इस तरह से प्रश्नोत्तर संख्या और ये चीजें डालोगे, ठीक है। तो आपको इसके लिए क्या करना है, ऊपर से एक लाइन छोड़कर ही डालना है और नीचे इस तरह से दो लाइन और गद्य में ऐसे ऐसे लिख देना है, ठीक है। अब देखो इसमें क्या आता है, रेखांकित अंश की व्याख्या करने के लिए, ठीक है। तो इसको देखो कैसे, ये चीजें अगर आपको न पता हो तो आपको कैसे करनी है रेखांकित अंश की व्याख्या। तो सबसे पहले हमें क्या डालना है हेडिंग, दूसरा कि रेखांकित अंश की व्याख्या, जो कि आपको यहीं से मिल जाएगा। तो सबसे पहले हम डाल देते हैं रेखांकित अंश की व्याख्या के लिए हमने इस तरह से हेडिंग डाल दिया, ठीक है। अब देखो एक चीज सभी में लिखा जाता है, सभी रेखांकित अंश की व्याख्या करोगे तो आपको ये लिखना कि प्रस्तुत, ये चीजें प्रस्तुत पंक्ति, ठीक है, ये चीजें हमने बता दिया। प्रस्तुत पंक्ति में देखो, अगर ये आप क्या कर रहे हो, अगर आप गद्यांश सॉल्व करें तो लेखक लिखना, अगर पद्यांश सॉल्व कर रहे हो तो इसमें कवि लिखना है, ठीक है। प्रस्तुत पंक्ति में अब देखो ये चीजें सभी में सेम रहेंगी, ठीक है। सभी आप गद्यांश जितने भी लिखोगे, प्रस्तुत पंक्ति में लेखक कहता है या प्रस्तुत गद्यांश में लेखक कहता है कि। अब देखो आपको कौन सी ट्रिक लगाना है, यहाँ पे क्या क्या दे रखा है, हमने ऐसे ही मूर्त रूप को अपने बीच चलते फिरते हंसते रोते भी देखा है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे क्या करना है, अगर ये चीजें आपको इसमें से कोई भी, जैसे हमने ऐसे मूर्त, ठीक है, मूर्त यानी कि लोग होते हैं, ठीक है, मूर्त यानी अच्छे रूप वाले होते हैं, मूर्त रूप को यानी अच्छे रूप यानी सुंदर लोगों को अपने बीच चलते फिरते हंसते रोते भी देखा है, ठीक है। तो आपको देखो इसमें कैसे लिखना है कि हमने ऐसे सुंदर लोगों को अपने बीच चलते फिरते यानी कि चलते फिरते स्वस्थ और हंसते रोते दोनों स्थितियों में भी देखा है। और जिसने अमरत्व की स्मृति, अब देखो जिसने अमरत्व की यानी आजीवन चीजें होती है, ठीक है, स्मृति यानी याद दिलाकर हमारी सुखी हड्डियों में नई मज्जा डाल हमारे मृताशय शरीर में नए प्राण फूके हैं और मुरझाए हुए दिलों को फिर से खिला दिया है, ठीक है। तो ये अपने शब्दों में लिखना है कि जो हमारी सूखी कम हड्डियों का मतलब क्या होता है कि सभी चीजों से आशा जो है टूट जाना होता है, ठीक है। अगर नहीं आती बनाने तो आपको यहां से उठाना है और यहां तक दिया जाता है, ठीक है। जो भी रेखांकित अंश है इसको सिंपली क्या करना है, इसके बाद आपको पूरा का पूरा लिख देना है, ठीक है। ये चीजें मैं लिख नहीं रहा हूं, आपको समझा दिया, आप लिख सकते हो, ठीक है। इस तरह से आपको की के बाद लिख लेना है। अगर यही अगर आपका पद्यांश होता तो यहाँ लेखक की जगह पर क्या होता, कवि होता, ठीक है। नेक्स्ट चीजें देख लेते चीजें है, देखो आप पे पद्यांश आता है तो पद्यांश में भी उसी तरह से करना है, ठीक है। मैं आपको जल्दी जल्दी बताता हूँ क्योंकि वीडियो काफी लंबे हो जाने वाली है, देख रहे हैं हम। तो यहाँ पे सबसे फिर आपको आ जाता है संस्कृत गद्यांश किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए, ठीक है। आपको संदर्भ इसका लिख देना है।
कि ये प्रस्तुत जो है गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड पाठ से लिया गया, ठीक है। ऐसे लिख देना है। लिखने के बाद आपको क्या करना है, देखो इसमें भी कुछ भी नहीं करना, इसका हिंदी में अनुवाद करना होता है। ऐसा मतलब आप जानते हो कि यह नगरी, ठीक है। इसमें थोड़ा सा ट्रिक ये है कि जहां पे ते हो, ठीक है, भारतीय संस्कृत, ठीक है, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, ते को हटा देना, भारतीय संस्कृति और संस्कृत भाषा, ठीक है, यह सच जो संस्कृत शब्द है इसको हटा देना, जैसे केंद्र स्थल, ठीक है, तो म को हटा देना है, अस्थि मतलब है जानते हो आप, ठीक, ये सब चीजें थोड़ा थोड़ा आप ध्यान देना। जैसे यहाँ पे मुगल, ये मुगल युवराज है, ठीक है, तो मुगल युवराज आपको सिंपल लिखना है, ये इंदु बिंदु नहीं लगाना है, ठीक है। भारतीय लोग दर्शन करने के लिए शास्त्रों में अध्ययन अध्ययनम है तो केवल अध्ययन लिखना है, ठीक। इस तरह से आप इसको हिंदी में अनुवाद कर सकते हो। इसके बाद आपको यही सब चीजें आती हैं। आपको यहाँ पे लेखक और कवि का जीवन परिचय लिखने के लिए आता है, जो कि पांच नंबर में आता है, ठीक है। तो आपको जयशंकर प्रसाद का ही जैसे लिखना चाहे किसी का भी लिखना, तो इसको देखो कैसे लिखना आपको बिल्कुल भी पता नहीं है, ठीक है। देखो यहाँ पे सबसे पहले प्रश्नोत्तर संख्या छह है, तो यहाँ पे छह डाल देना है इस तरह से, ठीक है। ये ब्लैक पेन से आपको डालना है, जयशंकर प्रसाद इस तरह से हेडिंग डालना है। अब देखो जयशंकर प्रसाद ना का अगर आपको जन्म और मृत्यु पता है तो आप पूरा जीवन परिचय लिख लोगे, ठीक है। अगर ये भी चीजें नहीं पता है तो अगर आप जानते हो कि जयशंकर प्रसाद जो होते हैं ये छायावाद के प्रवर्तक थे, ठीक है, तो आपको अगर ये पता है कि जयशंकर प्रसाद छायावाद के, तो आपको इस तरह से लिखना है, छायावाद के प्रवर्तक जयशंकर प्रसाद का जन्म अठारह सौ नवासी ईस्वी में सुगनी साहू परिवार वाराणसी में हुआ था, ठीक है। अगर ये चीजें आपको पता है तो आप ये लिख सकते हो, ठीक है, इस तरह से लिख सकते हो। अगर ये चीजें भी नहीं पता है तो आपको क्या करना है, देखो दो तीन चीजों को बात ध्यान देना है जीवन परिचय लिखते समय। पहली चीज की जन्म आपने लिख लिया और इनके माता पिता का नाम नहीं पता है तो भी चलेगा। आपको लिखना है कि जयशंकर प्रसाद ने कई सारी रचनाओं का रचनाएं की हैं, जिसमें से कुछ रचनाएं आप ये लिख सकते हो, जैसे इनके झरना, लहर, आंसू, अगर ये चीज अगर ये भी नहीं पता तो आपने लिख सकते हो कि बहुत सारे इन्होंने लेख लिखा है, जिसमें से कई सारे नाटक लिखे हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा परिचित है, कई सारे इन्होंने निबंध लिखे, कई सारी कहानियाँ लिखते जो कि काफ़ी लोकप्रिय थी, लोग उसे काफ़ी ज़्यादा पढ़ते थे, इस तरह से। और इनकी प्रारंभिक शिक्षा जो कि सभी में होती कि इनकी प्रारंभिक शिक्षा घर पर ही हुई या इनकी प्रारंभिक शिक्षा स्कूल छूट गया, ठीक है। इनके परिवार में कुछ प्रॉब्लम, कुछ समस्या थी जिस वजह से इन्होंने अपनी पढ़ाई घर पर ही रहकर पूरी की। इन सब चीज़ों को अगर आप पॉइंट को ध्यान देते हो, ठीक है, तो आप इनके पूरे जीवन परिचय को लिख सकते हो। तो आपको कई तरीका पत, हमने बता दिया। सबसे पहले अगर आप जानते हो कि जयशंकर प्रसाद छायावाद के प्रवर्तक है तो लिख देना है छायावाद के प्रवर्तक जयशंकर प्रसाद का जन्म, ठीक है, अठारह सौ नवासी ईस्वी में। इतना लिखने के बाद आप सब कुछ लिख सकते हो कि इनके बचपन में इनके माता पिता नहीं रह गए, ठीक है, नहीं रहे, ऐसा सभी लगभग जो लेखक और कवि होते हैं उनमें होता है। और इन्होंने जो कुछ रचनाएं का दो तो आपको पता है तो उसको लिख लेना है, ठीक है। तो ये सब चीजें हैं, जैसे कि मैं इसको लिख कर भी अगर आप कहोगे तो बता दूंगा, लेकिन आप यही चीजें लिखना है, ठीक है। आपकी टाइम वेस्ट होगी, काफी वीडियो लंबा भी बन सकता है। तो आप देखो यही सब चीजें लिखना है कि इनकी प्रारंभिक शिक्षा नहीं हो पाई है, ठीक है। इन्होंने कई सारे लेखा पुस्तकें लिखी हैं। ये सब चीजें आप भर सकते हो जयशंकर प्रसाद का। केवल आपको जन्म और मृत्यु पता है तो आपको ब्लैक पेन से लिखना है, ठीक है। तो मैं आपको इसी तरह से बताऊंगा कि इसी तरह से आपको जयशंकर प्रसाद का जीवन परिचय, चाहे जिसका भी आ जाए, यही चीजें ट्रिक लगाना है, ठीक है। नेक्स्ट चीजें देख लेते हैं। इसमें आता है निबंध, ठीक है। निबंध लिखने के लिए आपको अगर इसकी हेडिंग पता है, जैसे यहाँ पे पर्यावरण प्रदूषण है तो सबसे पहले आप पर्यावरण प्रदूषण का अर्थ लिख दो, ठीक है। प्रदूषण का मतलब तो जानते ही आप कि मतलब कि हमारे जो आसपास का वातावरण है उसका दूषित हो जाना ही पर्यावरण प्रदूषण कहलाता है, ठीक है। इससे रिलेटेड जैसे कि वायु प्रदूषण होता है, जल प्रदूषण होता है, मृदा प्रदूषण होता है, रेडियोधर्मी प्रदूषण होता है, इनके बारे में डिटेल्स में लिख दो, ठीक है। प्रदूषण के रोकथाम के उपाय लिख दो, ये हेडिंग, और इसके बाद उपसंहार लास्ट में लिख दो, ठीक है। ये ऐसे आप पूरा कर सकते हैं। नेक्स्ट अब देख लेते हैं, आपको इंग्लिश की पेपर में भी कुछ नहीं आता या कोई भी प्रश्न का उत्तर नहीं आता तो आपको कैसे लिखना है, ठीक है। ये ट्रिक लगाओगे हंड्रेड वन परसेंट गारंटी कहता हूँ कि नंबर मिलेगा ही मिलेगा। जैसे यहाँ पे आपका ये लॉन्ग क्वेश्चन आ गया या शॉर्ट क्वेश्चन, ठीक है, किसी को भी आपको बनाना है। सबसे पहले बनाने से पहले एक बात का जरूरी ध्यान देना है कि क्वेश्चन वर्ड जब भी आते हैं तो इसको हटा देना है और शुरू सब्जेक्ट से करना है। और सब्जेक्ट कैसे मिलता है, कौन या किसको से प्रश्न पूछने पर मिलेगा आपको। और साथ ही साथ एक चीज और सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि आप जब भी क्वेश्चन के आंसर बनाओ, ठीक है, तो ये जिस टेंस में उसी टेंस में आपको बनाना है, इसका बहुत ज्यादा ध्यान देना। टेंस में अगर देखो जैसे यहाँ पे अगर डिड लगा हो, किसी भी अक्सर डिड से ही पूछता है, तो डिड को हटाकर क्रिया का सेकेंड फॉर्म लगा देना, और सेकेंड फॉर्म अक्सर ई डी या डी लगाने से बन ही जाता है, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे आ गया how did the hail stones affected the field of Lencho, तो देखो इसमें कौन या किसको से प्रश्न पूछने पर आपको सब्जेक्ट मिल जाएगा, या आपको जो हेल्पिंग वर्ब होगा ना, अगर ये यहाँ पे क्वेश्चन वर्ड होगा हेल्पिंग वर्ब, उसके जस्ट बाद आपको क्या मिल जाएगा, सब्जेक्ट मिल जाता है, ठीक है। अगर आपको कुछ नहीं आता उस सिचुएशन में तो देखो how did the hell ये hailstone affected the field of Lencho, मतलब कि लेंचो के खेत को तूफान ने किस प्रकार प्रभावित किया, किसको, हेलस्टोन, ये तूफान ने कौन प्रभावित किया, तूफान ने, किस किसने प्रभावित किया, तूफान ने। तो यहाँ सब्जेक्ट किसको से प्रश्न, कौन से प्रश्न पूछने मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको देखो लिखने की ट्रिक क्या है। सबसे पहले आपको इस तरह से कॉपी ले लेनी है, सभी प्रोसेस वही है, आंसर टू क्वेश्चन नंबर आपको डाल देना है। यहाँ पे आठवें का कर रहे हो ये, तो आपको आठवां यहाँ पे डालना और ये यहाँ पे डाल देना है। इस तरह से डालने के बाद आपको देखो क्या करना है, यहाँ पे क्या करना है, सब्जेक्ट the hail stone मिल गया, ठीक है। न मिले तो क्या, किस इस कंडीशन में क्या करना है आपको, सबसे पहले ये हेल्पिंग वर्ब के जस्ट बाद सब्जेक्ट होता है ना, तो यहाँ पे ये हो गया, तो यहाँ पे हेल स्टोन मुझे क्या मिल गया, सब्जेक्ट, तो हमें यहाँ पे आंसर लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें लिखना है,
The hailstone. The.
ये हो गया, इसमें डिड है तो डिड को हटाकर यहाँ पे जो ये क्रिया आती है, ठीक, सब्जेक्ट के बाद जस्ट क्रिया आती है, इफेक्ट है तो इसका इफेक्टेड सेकेंड फॉर्म हो जाएगा, ठीक है। हमने क्या लगा दिया, ईडी लगा दिया।
ये चीजें हो गई, ठीक है। Affected the the field of Lencho, यहाँ पे क्या है, affected the field of Lencho. देखो एग्जामिनर यही चीजें आपकी कॉपी में देखता है, ठीक है, अफेक्टेड द फील्ड,
Lencho.
ठीक है, इतना आपने लिख दिया। अब देखो इसके बाद क्या करना, एग्जामिनर आपकी यही रूल को देखता है, ठीक है ना, कि आपने ग्रामर के रूल को फॉलो किया है कि नहीं किया है। अगर यही चीजें देख लेता है कि ग्रामर के रूल को फॉलो किया तो आपको पूरा पूरा नंबर दे देता है। ऐसे में और भी आपको बता दूं, इसके बाद इफेक्टेड, इसके बाद दो ही चीजें आपको, या तो आप बिकाज याद कर लो या तो दैट याद कर लो, ठीक है, या सो दैट याद कर लो, इसलिए कि, ठीक है। यहाँ पे जैसे बिकाज भी आप लिख सकते हो, लिखने के बाद, ठीक है, आपके जो पेपर होते हैं उसमें कई सारे पैसेज देते हैं, ठीक है, आपको उसी पैसेज से उठाकर क्या कर देना है, सिंपली क्वेश्चन के आंसर को भर देना है। जब भी पैसेज उठाना है तो एक ऊपर से एक दो लाइन छोड़कर फुल स्टॉप से उठाना है और एक फुल स्टॉप तक लिख देना है, ठीक है। और इसमें आपको वर्ड लिमिट का ध्यान देना है, ठीक है। अगर लॉन्ग टाइप की किया तो चालीस वर्ड तीस वर्ड भरो, अगर साठ है तो पच्चीस वर्ड ही भरो, ठीक है। ऐसे आप कर दिए तो आपको हंड्रेड वन परसेंट इस पे मार्क्स मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। ऐसे ही मैं आप और आपको बताया बेयर, यहाँ पे where were sweets and the snack prepare on special occasion, ठीक है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, देखो सब्जेक्ट आपको स्वीट्स एंड स्नैक मिल गया, ठीक है। ये, ये जो क्रिया होती है हेल्पिंग वर्ब, इसके बाद ही सब्जेक्ट मिल गया स्वीट्स एंड स्नैक्स। अब यहाँ पे वर है, ठीक है, तो आपको स्वीट्स एंड स्नैक के जस्ट बाद इस वर को लगा देना, helping verb, were prepared on special occasion, इसके बाद बिकॉज दैट सो दैट, इस को लगाकर वही पैसेज वाली चीजें छाप देनी है, ठीक है। हंड्रेड वन परसेंट नंबर मिलेगा, यही चीजें एग्जामिनर आपके बोर्ड एग्जाम में देखता है। नेक्स्ट
तो नेक्स्ट देखो आपका है सोशल साइंस, ठीक है। सोशल साइंस में कैसे प्रश्न आते हैं और कौन सी ट्रिक आपको सोशल साइंस में लगाना है, ठीक।
यहाँ पे कई सारे क्वेश्चन देते हैं, जैसे यहाँ पे हो गया संघवाद क्या है, रबर की कृषि हेतु आवश्यक भौगोलिक दशा, ठीक है, और या जर्मन एकीकरण की प्रक्रिया के बारे में एक संक्षिप्त लेख, लेख लिखे जो कि छह नंबर का आता है, ठीक है। तो देखो आपको कैसे लिखना है, ठीक है, जर्मन एकीकरण की प्रक्रिया के बारे में एक संक्षिप्त लेख लिखिए, ठीक है। अब एकीकरण का अगर आपको कीवर्ड पता है कि एकीकरण मतलब क्या होता है, एकीकरण मतलब होता है कई समूहों को एक कर देना, ठीक है, यानी पूरे जर्मनी को यहाँ पे एक करने का काम किया गया है। अगर ये भी चीजें आपको नहीं पता है, ठीक है, तो आपको इस तरह से लिखना है, यहाँ पे ये प्रश्न उत्तर डाल देना है, तीन है तो तीन, ठीक है, क कर रहे हो तो क इस तरह से डालना है। डालने के बाद आपको लिखना है जर्मन एकीकरण, ठीक है, जर्मन एकीकरण की प्रक्रिया जो है वो निम्न है, इस तरह से आपको लिख देना है, ठीक है। अब लिखने के बाद देखो आपको क्या करना है, लिखना है कि देखो जब भी एकीकरण हुआ ना तो इसको एक करने के लिए कई लोगों ने अपनी जान की बाजी दी, जान गंवाई। तो आपको इस तरह से लिखना है कि जर्मन एकीकरण,
जर्मन एक ही।
जर्मन एकीकरण केवल एक ही लोगों के प्रयास से सफल नहीं हुआ, इसमें कई सारे योद्धा लड़े, कई सारे लोग लड़े, कई सारे मजदूरों ने अपनी जान गंवाई, तब जाकर जर्मन एकीकरण की प्रक्रिया सफल हुई, क्योंकि एक लोगों के प्रयास से कुछ भी नहीं होने वाला है। इसमें कुछ सामाजिक बदलाव देखने को मिला, कुछ ऐतिहासिक बदलाव देखने को मिला और इससे जनता जो है जर्मन एकीकरण हो गया तो सभी को पर्याप्त सुख सुविधाओं का व्यवस्था मिलने लगा और सभी लोग सुखी से जीवन रहने लगा, जीने लगा, ठीक है। कोई भी किसी के दबाव में नहीं जी रहा था, सब लोग अपने स्वतंत्र मन से जी रहे थे। और जर्मन एकीकरण में कई लोगों ने अपनी प्रमुख भूमिका निभाई। अगर वो भूमिका न निभाते तो आज शायद मुझे जर्मन एकीकरण की प्रक्रिया आज हम लोगों को, हम पीढ़ी को देखने को नहीं मिली होती। तो देखो, एकीकरण होगा तो उसमें क्रांति भी कई होगी, सामाजिक सुधार भी होंगे उसमें, ठीक है, आर्थिक सुधार होगा तो आर्थिक स्थिति लिखना है, आर्थिक सुधार, तो इत्यादि चीजों में, यानी अब सामाजिक, ऐतिहासिक, लोगों के जीवन पर इत्यादि क्षेत्रों में अत्यधिक सुधार देखने को मिला, ठीक है। आर्थिक क्षेत्र में भी आर्थिक लोगों की प्रक्रिया सही होगी, लोग अच्छे से जीने खाने लगे। यही सब चीजें आपको क्या करना है, छह नंबर में भर देना है, ठीक है। ये चीजें अगर आप पूरा का पूरा भर देते हो तो आपको हंड्रेड वन परसेंट मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। तो ये चीजें हो गई। साइंस में बात कर लेते हैं कि साइंस में अगर आपको कोई क्वेश्चन आता है, जैसे ओम का नियम आ गया, ठीक है, तो आपको सबसे पहले प्रश्नोत्तर संख्या ये पूरी प्रोसेस करने के बाद आपको क्या लिखना, आपको बिल्कुल भी पता नहीं, तो आपको लिखना उसी क्वेश्चन से ओम का नियम क्या है, तो आपको लिखना या ओम का नियम क्या है। तो ओम के नियम के अनुसार ओम का नियम यह कहता है कि, अब देखो हमने कुछ भी याद नहीं किया है, ठीक है। ओम के नियम के अनुसार ओम का नियम यह कहता है कि डैश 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 ओम का नियम कहते हैं। अब इसकी जगह पे, ठीक है, ये जो डैश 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 आप देख रहे हो, इसकी जगह पे आपको इससे रिलेटेड कुछ भी कीवर्ड पता है या नहीं पता है तो आप इससे रिलेटेड क्लास में कुछ सुने, इस चैप्टर से रिलेटेड कुछ सुने, तो आपको इसको भरकर ओम का नियम कहता है, ठीक, का नियम कहते हैं। अगर जैसे कुछ पता हो, जैसे इसका भौतिक, ठीक है, भौतिक बदलाव जैसे ताप दाब इत्यादि नियत हो तो उसे ओम का नियम कहते हैं, ऐसे भी लिख सकते हो, ठीक है। मैं आपके शब्दों में बिल्कुल बता रहा हूँ, ठीक है। तो अब ओम का नियम का फार्मूला अगर आपको पता है तो बिल्कुल सही है, आर बराबर वी बाई आई जो होता है इसका फार्मूला। अब देखो फार्मूला पता है तो आपको इस तरह से फार्मूला को क्या करना है, लिख लेना है, ठीक है। अगर देखो ये फार्मूला अगर आपको पता है तो आपको इस डैश डैश वाले जगह पे कुछ भी भरने की जरूरत नहीं, इस फार्मूले को उठाओ भर दो, लेकिन ऐसे मत भरो। आपको लिखना है कि ये भी बाई आई के अनुपात को ओम का नियम कहते हैं। अगर ये चीज अगर आपको पता है कि विभवांतर तथा धारा के अनुपात को ओम का नियम आर कहते हैं, तो आप इसको, इसको भी भर सकते हो, ठीक है। अब देखो इसका वो इसका जो मात्रक होता है उसको आप लिख दो, ठीक है, मात्रक लिख दो। अगर ये चीजें याद है तो इसको भर दो, अगर नहीं याद है तो अगर इसका कुछ कीवर्ड पता है, जैसे आपको इसका भौतिक अवस्था जैसे ताप दाब इत्यादि नियत हो तो उसे ओम का नियम कहते हैं, ऐसे आप भर सकते हो, ठीक है। जैसे मैं पेपर में, आपके पेपर में ही कैसे क्वेश्चन है, जैसे यहाँ पे आ गया संक्षारण को उदाहरण देकर समझाइए। अब देखो संक्षारण का कीवर्ड हमें पता है कि संक्षारण मतलब होता है सुरक्षित रखना किसी भी चीजों को, तो आप इस तरह से लिख सकते हैं, किसी पदार्थ या वस्तु को सुरक्षित रखने की प्रक्रिया को ही संक्षारण कहते हैं। संक्षारण को कई तरह से जैसे बचाया जाता है, जैसे कि लोहे को पेंट कर कर, ठीक है, इत्यादि चीजें आप संक्षारण में लिख सकते हो, बिल्कुल अपने शब्दों में बना बना बनाकर, ठीक है। संक्षारण की प्रक्रिया ये है, निम्न है, ऐसे ऐसे चीजों को लिख दोगे, हंड्रेड वन परसेंट आपको नंबर मिलेगा, ठीक। लेते हैं कि नेक्स्ट मैथ, जैसे मैथ में आपको कोई भी क्वेश्चन ना आए, ठीक है, तो इसमें कैसे आपको क्या दिमाग लगाना है, ठीक है। अगर देखो जैसे यहाँ पे यदि समीकरण ए बराबर x square plus five x plus eight हो तथा बी बराबर माइनस दो हो, तो ए प्लस बी का मान ज्ञात करना है, ठीक है। तो इसमें देखो क्या क्या करना है, जैसे यहाँ पे यदि छह सेमी व्यास वाले कुछ गोलों को पिघलाकर पैंतालीस सेमी ऊंचा तथा चार सेमी व्यास का कोई रचना आता है ना, अगर आपको वृत्त पता है, गोला पता है, तो आपको उसको रचना कर कर और जैसे रचना की उसके बारे में लिख देना। और नेक्स्ट है कि जैसे ये क्वेश्चन मैं सॉल्व करके आपको बता दूं, यदि समीकरण ए बराबर इतना बी बराबर इतना तो ए प्लस बी का मान ज्ञात कीजिए, ठीक है। इसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना, सबसे पहले आपको क्या करना है, प्रश्नानुसार क्या लिखना है, प्रश्नानुसार, फिर पेपर में जो भी मान दिया है उसको चिन्ह के साथ लिखना है, ठीक है। लिखना है दिया है, क्योंकि देखो मैथ में जो होता है स्टेप मार्किंग होता है, ए बराबर आपका दे रखा है एक्स स्क्वायर एट, ठीक है, ये चीजें दे रखा है। यहाँ पे वैल्यू ए बराबर के x square plus five x plus eight और बी बराबर माइनस दो, ठीक है, और बी बराबर क्या दे रखा है माइनस दो हो, तो हमें क्या ज्ञात करना, ए प्लस बी का मान ज्ञात करना दे रखा है। ये देखो स्टेप हमने इतना कर दिया, स्टेप मार्किंग होता है मैथ में, हमने बता दिया। अब आपको क्या लिखना है, ब्लैक पेन से ही लिखना है हल। यहाँ पे हल इस तरह से आप जैसे लिखते हो लिख देना है, ठीक है। हल लिखने के बाद आपको क्या करना है, ए प्लस बी का वैल्यू देर अगर पता है तो लिखो, नहीं पता तो कोई चीज बात नहीं। यहाँ पे आपको लिख देना ए प्लस बी का हमें मान निकालना, ए की वैल्यू उठाकर रख दो, बी की वैल्यू उठाकर रख दो, ठीक है। सिंपली इस तरह से आप सॉल्व करो, और जब भी सॉल्व करो तो ये चिन्ह हर एक स्टेप में आपको लगानी है, ठीक है। इस तरह से इससे पता चलता है एग्जामिनर को, इसके बाद आपने नेक्स्ट किया है। और जो भी मान रखते हो, जैसे यहाँ पे बी का अगर मान रखते हो तो बी बराबर यहाँ पे सिंबल चुकी या इसलिए का लगाकर आपको क्या लिखना है, माइनस दो, ठीक है। इस तरह से वैल्यू को रखना है। आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेगा एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।